Raja online classes के यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज के इस छोटे से वीडियो में आज हम पढ़ने वाले हैं कि दैनिक जीवन में pH का क्या महत्व है। जी हाँ, तो वीडियो छोटा होगा लेकिन बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो होने वाला है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को एक लाइक करके जहाँ तक हो सके आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो क्लास का हम आगाज़ करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है हेडिंग हमारा कि दैनिक जीवन में pH का क्या महत्व है, यानी दैनिक जीवन में pH का महत्व क्या क्या ये समझेंगे। तो सबसे पहले हमारा लिखा हुआ है कि पाचन तंत्र में pH का महत्व। पाचन तंत्र में pH का क्या महत्व हो सकता है, तो जरा ध्यान दीजिएगा। लिखा है कि हमारे शरीर में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनते रहता है जो भोजन को पचाने एवं भोजन में उपस्थित कीटाणु विषाणु को नष्ट करने में सहायक होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि आपको पता होगा पाचन तंत्र में आप पढ़े होंगे या आप नहीं पढ़े होंगे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है कि मनुष्य में पाचन कैसे होता है, ये सारा कुछ मैंने आपको बताया है, ठीक है। तो वहाँ से आप जाकर पहले बढ़िया से देख सकते हैं अगर ज़्यादा दिक्कत आपको समझ में आएगा तो। फिलहाल अभी यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि हमारे पेट के अंदर जो है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का निर्माण हो, होते रहता है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का स्राव होते रहता है। अब ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल करता क्या है, तो भोजन में उपस्थित कीटाणु विषाणु जीवाणु को ये नष्ट करता है और साथ ही साथ हमारे भोजन को पचाने में भी क्या करता है, मदद करता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसका pH मान लगभग एक दशमलव जीरो के लगभग रहता है, यानी कि जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है इसका pH मान एक दशमलव जीरो रहता है हमारे पेट के अंदर, ठीक है, जिससे पेट को कोई नुकसान नहीं होता। यानी यहाँ तक तो ठीक है, एक पॉइंट जीरो है इसका pH मान, जिससे हमारे पेट में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम, कोई नुकसान, कोई तकलीफ नहीं होती है। लेकिन जैसे ही आ, <clears throat> लेकिन पेट में जब इसकी मात्रा एक निश्चित सीमा से जैसी अधिक हो जाती है तब पेट में गैस एवं जलन होने लगता है। तब अधिक हुए इस अम्ल की मात्रा को नष्ट करने के लिए भस्म के रूप में हम एंटासिड का इस्तेमाल करते हैं। चूँकि हमारे पेट के अंदर अगर अम्ल की मात्रा अधिक हो गई है तो उसको नष्ट करना है, क्योंकि हमारे पेट में फिर जलन होने लगेगा, गैस बनने लगेंगे, किसी मतलब तरह तरह की जो है बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। तो उसको नष्ट करने के लिए हम लोग क्षार के रूप में, यानी भस्म जिसको आप कहते हैं, उसको उसके रूप में हम लोग एंटासिड का उपयोग करते हैं। यह एंटासिड मिल्क ऑफ मैग्नीशिया और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हो सकता है, ठीक है। तो ये करता क्या है कि अम्ल को ये नष्ट कर देता है, यानी कि क्षार जो होता है भस्म, वो भस्म क्या करता है, अम्ल को नष्ट करने का काम करता है। तो जब जब हमको अम्ल को नष्ट करना होता है तो हम भस्म के रूप में किसका इस्तेमाल करते हैं, तो इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का इस्तेमाल कर सकते हैं या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। हमने ये देखा कि पाचन तंत्र में pH का क्या महत्व है। उसके बाद हम देखेंगे कि दांतों पर pH का क्या प्रभाव है। तो पाचन तंत्र में pH का क्या प्रभाव है ये आपने देखा। अब हम समझते हैं कि Ph परिवर्तन का दांतों पर क्या प्रभाव होता है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब, जब हम कोई शर्करा युक्त भोजन करते हैं, शर्करा युक्त का मतलब होता है मीठी भोजन, जैसे आप आइसक्रीम खा लेते हैं, आप चॉकलेट खा लेते हैं, बिस्किट खा लेते हैं, या फिर मीठे सामान जैसे कि मिठाई खा लिए, ठीक है। तो इस तरीके के भोजन को हम शर्करा युक्त भोजन बोलते हैं। तो जब हम इस तरीके का भोजन कर लेते हैं, खाते हैं, तो उसके बाद क्या होता है, तब यह भोजन मुंह में मौजूद जो बैक्टीरिया होता है, हमारे मुंह में पहले से जो मौजूद बैक्टीरिया है, वह बैक्टीरिया द्वारा भोजन क्या हो जाता है, अपघटित होकर अम्ल बनाता है। यानी कि जो बैक्टीरिया हमारे मुंह में मौजूद है वह क्या करता है, बैक्टीरिया जो आपने शर्करा युक्त भोजन किया है उस भोजन को अपघटित कर लेता है और उसके बाद वह अम्ल का निर्माण करता है हमारे मुख गुहा के अंदर, यानी कि माउथ कैविटी जिसको हम लोग बोलते हैं मुख गुहा में, ठीक है। तो अम्ल बना देता है। जब मुंह का Ph मान 5.5 से कम हो जाता है तब दांत का जो इनामेल होता है, दांत का इनामेल क्षतिग्रस्त होने लगता है। अब यहाँ पर समझिएगा कि 5.5 से कम कहने का मतलब हुआ कि जैसे 5.5 है तो ये तो अम्ल ही है, क्योंकि 7 से कम होता है जिसका Ph मान वो अम्ल हो जाता है, जैसा कि आपने पढ़ा होगा केमिस्ट्री में अम्ल भस्म और लवण चैप्टर में। तो 5.5 अगर किसी का PH मान 5.5 न होकर केवल 5 है तो इससे ये कम हुआ। तो जितना कम होता है PH मान 7 से उतना ज़्यादा खट्टा होता है वो। तो हमारे मुंह में जो है, जब यहाँ पर लिखा हुआ है कि जब मुंह का PH मान 5.5 से कम, यानी इतना रहना चाहिए, लेकिन इससे ज़्यादा अगर कम हो जाएगा, 5.5 से अगर कम हो जाएगा PH मान, तो अम्ल ज़्यादा खट्टा ना हो गया, यानी कि उसकी अम्लीयता ज़्यादा खट्टा हो गई है कि नहीं है। तो जब अगर ज़्यादा हो जाता है खट्टा, यानी PH मान कम गया, तब दांत का इनामेल क्षतिग्रस्त हो जाता है। 5.5 है तो ठीक है, अगर इससे ज़्यादा खट्टा हो गया तो उसका दांत का जो इनामेल परत होता है वो हमारा क्या हो जाता है, क्षतिग्रस्त हो जाता है, नष्ट हो जाता है, ठीक है, होने लगता है। हमारे मुंह का लार हल्का क्षारीय होने के कारण कुछ अंश तक अम्ल को उदासीन बना देता है और बचे अम्ल को नष्ट करने के लिए टूथपेस्ट, किसका हम इस्तेमाल करते हैं, टूथपेस्ट ब्रश में लगाकर फिर हम उसको साफ करते हैं दांत को। तो टूथपेस्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है जो कैसा होता है, क्षारीय होता है, जो कैसा होता है, क्षारीय होता है। यानी कि आप यूं समझें कि हमारे मुंह में जो अम्ल की मात्रा है वह 5.5 तक रहनी चाहिए इसका PH मान, ठीक है।
अगर इससे कम होता है तो कम हुआ मतलब ज़्यादा खट्टा हो गया। अब ज़्यादा खट्टा होगा तो फिर प्रॉब्लम होगा। क्या प्रॉब्लम होगा? तो दांत का इनामेल क्षतिग्रस्त हो जाएगा। तो उसको नष्ट करने के लिए भाई अम्ल को नष्ट कैसे किया जा सकता है? क्षार का इस्तेमाल करते हुए। तो क्षार के रूप में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? तो पहले से तो हमारे मुंह में जो लार होता है ना, वो लार हल्का क्षारीय होता है, जिसके कारण हद तक नहीं, मतलब जहां तक हो सके वहां तक जो है अम्ल की मात्रा को नष्ट कर देता है, उसकी अम्लीयता घटा देती है। लेकिन जो बचा हुआ अम्ल होता है, जो अभी भी अम्ल है, ज़्यादा है, तो उसको नष्ट करने के लिए हम फिर किसका इस्तेमाल करते हैं? टूथपेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए प्रतिदिन हम लोग जो है ब्रश में टूथपेस्ट लगाकर फिर अपने टूथ को जो है साफ करते हैं। इतनी बातें क्लियर हो गई होगी। तो फिर इसके नेक्स्ट पॉइंट को समझ लेते हैं। नंबर तीन में लिखा है कि थकान के समय शरीर की मांसपेशियों में अम्ल की उत्पत्ति, ठीक है। तो इसमें हमको क्या लिखना होगा? तो हम ऐसे लिखेंगे, जब हम शारीरिक परिश्रम करते हैं तब हमारे शरीर में लैक्टिक अम्ल बनता है। क्या बनता है? लैक्टिक अम्ल बनता है, लैक्टिक अम्ल, है ना, ये लैक्टिक अम्ल बनता है। यानी कि जब हम कोई भारी भरकम काम करते हैं, मेहनत वाला काम करते हैं, तो ज़्यादा काम कर लेने से हमारे शरीर के अंदर जो है लैक्टिक अम्ल का निर्माण हो जाता है, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि जिससे शरीर की मांसपेशियों, है ना, शरीर की मांसपेशियों में दर्द होने लगता है। इस अवस्था में मांसपेशियों में ऑक्सीजन की आपूर्ति कम हो जाती है, यानी जितनी ऑक्सीजन मिलनी चाहिए उतनी ऑक्सीजन हमें नहीं मिल पाती है। जैसे कि मान के चलिए कि आप दौड़ते वक्त ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं ले पाएंगे। जैसे आप दौड़ भी रहे हो तो वहाँ पर जो है ना ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जितनी मात्रा में ऑक्सीजन आपको चाहिए उतना नहीं मिल पाता है, तो उस वक्त आपको ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो उसके वजह से जो है आपके शरीर में जो है लैक्टिक अम्ल का निर्माण हो जाता है, ठीक है। तो आपूर्ति जो है कम हो जाती है, जिससे ऊर्जा का उत्सर्जन कठिन हो जाता है, यानी कि ऊर्जा जो है मुझे नहीं मिल पाता है, ठीक है, आ, कठिन हो जाता है और मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल जमा हो जाता है और जिससे हमारे शरीर में जो है ऐंठन होने लगती है, है कि नहीं है। तो ये रहा आपका थकान के समय शरीर में मांसपेशियों की, मांसपेशियों में जो है अम्ल की उत्पत्ति। अब नंबर चार में लिखा है कि अम्लों के प्रयोग से बर्तनों के दाग धब्बों को दूर करना, यानी कि उसमें जो दाग धब्बे लग जाते हैं ना, तो उसको हम साफ कर देते हैं अम्ल के प्रयोग से। कैसे, जरा ध्यान दीजिएगा कि जब कॉपर के बर्तन बर्तनों पर लिखा है कि जब कॉपर के बर्तनों पर भास्मिक कॉपर ऑक्साइड की परत जम जाती है, कॉपर की बर्तन पर जब भास्मिक कॉपर ऑक्साइड की परत जम जाती है ठीक है ना, जिसके कारण उस बर्तन की चमक बदरंग हो जाती है। कैसी हो जाती है? बदरंग हो जाती है। यानी कि कॉपर का जो बर्तन होता है उस पर जब भास्मिक कॉपर ऑक्साइड की जब परत जम जाती है तब उसकी चमक कैसा हो जाता है? बदरंग हो जाती है, ठीक है। तब बर्तन की सतह को नींबू के एक टुकड़े से रगड़कर साफ कर देने से बर्तन की चमक वापस लौट आती है। अब ऐसा क्या खास बात है नींबू के अंदर कि नींबू रगड़ने से जो कॉपर के ऊपर जो परत जमा हुआ था ना, भास्मिक कॉपर सल्फेट की परत, वह वापस आ जाती है। ऐसा क्या बात है? तो नींबू में पाया जाता है सिट्रिक अम्ल। क्या पाया जाता है? सिट्रिक अम्ल। क्योंकि नींबू में उपस्थित सिट्रिक अम्ल भास्मिक कॉपर ऑक्साइड से अभिक्रिया करके कॉपर सिट्रेट बनाता है। क्या बनाता है? कॉपर सिट्रेट बनाता है ये। मतलब जो नींबू में जो सिट्रिक अम्ल होता है वह क्या करता है, वो उसी मतलब दाग धब्बे पर भास्मिक कॉपर ऑक्साइड का जो परत जमा होता है उससे वो अभिक्रिया करता है। कौन? सिट्रिक अम्ल। और अभिक्रिया करने के पश्चात जो है कॉपर सिट्रेट बनाता है जो जल के साथ बाहर निकल जाता है, है कि नहीं? जो जल के साथ क्या होता है, बाहर निकल जाता है, जिससे फिर से जो है वापस आ जाती है हमारी कॉपर की बर्तन जो होता है उसका बदरंग जो होता है वह चमक फिर से वापस आ जाती है, ठीक है। उसके बाद मिट्टी में पीएच का क्या प्रभाव होता है उसको भी अब समझ लेते हैं। मिट्टी में पीएच का क्या प्रभाव होता है उसको समझते हैं। देखते हैं यहाँ पर कि मिट्टी का पीएच मान सात के आसपास रहने पर ही अधिकांश पौधे की वृद्धि सही से हो पाती है। मिट्टी अधिक अम्लीय या क्षारीय होने पर पौधों, पौधे की वृद्धि रुक जाती है। आपने क्या समझा? जैसे कि मिट्टी है, अगर पेड़ पौधों को अच्छे तरीके से उसकी वृद्धि करानी है तो मिट्टी का जो पीएच मान होना चाहिए वह सात के आसपास होना चाहिए, है कि नहीं? मिट्टी का पीएच मान सात के आसपास ही रहना चाहिए। अगर सात से अधिक होता है तो ज़्यादा क्षारीय हो जाएगा, क्योंकि सात के ऊपर क्षारीय हो जाता है। और अगर सात के अंदर आ गया यानी नीचे आ गया तो फिर वह अम्लीय हो जाता है। तो इससे क्या होगा कि पौधे की वृद्धि जो है रुक जाती है, ठीक है। यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि मिट्टी का पीएच मान सात के आसपास रहने पर ही अधिकांश पौधे की वृद्धि सही से हो पाती है। मिट्टी अधिक अम्लीय या क्षारीय होने पर पौधे की वृद्धि रुक जाती है। जब मिट्टी की अम्लीयता, ठीक है ना, जब मिट्टी की अम्लीयता अधिक हो जाती है, यानी जब मिट्टी की अम्लीयता अधिक हो जाती है यानी उसका पीएच मान सात के नीचे आ जाता है, जब उसकी अम्लीयता बढ़ जाती है तो फिर उसको नष्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, अधिक हो जाती है तब उसमें काली चूना या भखरा चूना डालकर उसकी अम्लीयता को नियंत्रित किया जाता है। जी हाँ, तो ये रहा आपका कि मिट्टी में pH का क्या प्रभाव होता है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आज का ये छोटा सा वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल रहा होगा आपके लिए। अगर आपको ये प्रश्न एग्जाम में दिख जाए तो बढ़िया तरीके से आप लिखने का प्रयास करेंगे। आपको इतनी देर तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप अपनी तैयारी को करते रहें, एग्ज़ाम का प्रिपरेशन में लगे रहें, बेहतर तैयारी करें और आने वाले परीक्षा में आप चार चांद लगा दें। फिर हम एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।